Continuing in the chapter of anatomy of flowering plants, in the sixth lecture today, we are going to discuss about the anatomy of the dicot and monocot stem. हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं STEM के बारे में डायकॉट से। तो NCERT हमें ये कहती है कि टीएस आप देखो एक टिपिकल यंग डायकॉट STEM का, इसके अंदर पता ये चलेगा कि जो एपिडर्मिस है ये आउटर मोस्ट प्रोटेक्टिव लेयर है STEM की। फिर एक बात हमने ये भी पढ़ी थी कि क्यूटिकल नाम की एक चीज़ प्रेजेंट होती है जो एपिडर्मिस के भी बाहर प्रेजेंट होती है और ये वैक्सी कवरिंग है जो कि प्रिवेंट करती है क्या, वाटर लॉस को ये प्रिवेंट करती है। ये चीज़ हमने पढ़ी थी। तो हमारे पास कुछ इस तरीके का अरेंजमेंट हमें STEM के केस में देखने को मिलता है। सबसे बाहर हमें क्यूटिकल मिलेगा जो कि एक वैक्सी कवरिंग है। उसके बाद हमें एपिडर्मिस देखने को मिलता है। एपिडर्मिस के अंदर आएंगे तो हम लोगों को पता है कि एपिडर्मिस और पेरिसाइकल के बीच में पूरा का पूरा कॉर्टेक्स भरा हुआ होता है। और रूट के केस में भी हमने ये से, सेम अरेंजमेंट देखा था। फिर बात आ रही है एपिडर्मिस और पेरिसाइकल के बीच में पड़े हुए कॉर्टेक्स की, तो ये तीन लेयर्स के बीच में अरेंज्ड है। सबसे बाहर वाली लेयर जो जस्ट बिलो दी एपिडर्मिस होगी उसको हम लोग हाइपोडर्मिस बोलेंगे, और सबसे अंदर वाली जो लेयर होती है कॉर्टेक्स की उसको हमने पहले भी रूट के केस में भी एंडोडर्मिस बोला था। मैं एक बार रिकॉल करवाने के लिए ये कह रहा हूँ कि आपको डायकॉट रूट के अंदर एंडोडर्मिस में कैस्पेरियन स्ट्रिप्स देखने को मिली थी जो कि बैरल शेप के सेल से मिलकर के बना हुआ था, जिसमें टेंजेंशियल और रेडियल वॉल्स के अंदर सुबेरिन की डिपोजिशन थी। बहरहाल वापस हम लोग अपने STEM के केस में आए तो कॉर्टेक्स यहाँ पर भी तीन लेयर्स में डिवाइडेड है। सबसे बाहर वाला जो है हमारा हाइपोडर्मिस, उसके बाद कॉर्टिकल लेयर्स होंगी बहुत सारी, उसके बाद लास्ट और innermost layer of the cortex endodermis. Hypodermis in case of dicot plant collenchymatous होता है, ये हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं। हाइपोडर्मिस जब हम लोगों ने कॉलन काइमा के केस में डिस्कस किया था कि कॉलन काइमा के केस में ही NCERT ने हमें बताया था कि हाइपोडर्मिस जो है वो डायकॉट के केस में कॉलन काइमेटस होता है, मोनोकॉट के केस में स्क्लियरन काइमेटस होता है। ये भी हमने कॉलन काइमा के लेक्चर में ही डिस्कस कर लिया था। फिर उसके बाद हमें कॉर्टिकल लेयर्स कुछ देखने को मिलेंगी और उसके बाद सबसे अंदर हमें देखने को मिलेगा एंडोडर्मिस, जिसका दूसरा नाम क्या है, स्टार्च शीथ है। स्टार्च शीथ किस वजह से है? बिकॉज एंडोडर्मिस जो होता है STEM के केस में ये रिच होता है स्टार्च ग्रेन्स के अंदर। स्टार्च ग्रेन्स जो होते हैं इसके अंदर डिपॉजिटेड होते हैं और इसीलिए इसको हम लोग स्टार्च शीथ भी कहते हैं। उसके बाद अगली लेयर जो कॉर्टेक्स के बाद आती है वो है पेरिसाइकल। पेरिसाइकल किससे मिलकर के बनी है? स्क्लियरन काइमेटस सेल से मिलकर के हमारी पेरिसाइकल बनी है।
फिर बात आएगी हमारी किसकी, इन बंडल्स की। ये बंडल किस चीज़ के हैं? ये बंडल हैं हमारे वैस्कुलर बंडल्स। ये बने हुए हैं जाइलम और फ्लोएम से मिलकर के। हमने बंडल सिस्टम के अंदर भी ये बात करी थी कि फ्लोएम बाहर की तरफ होता है, जाइलम अंदर की तरफ होती है। तो बाहर से अंदर जब हम लोग आ रहे हैं तो हमें सबसे पहले फ्लोएम मिली, उसके बाद हमें जाइलम मिलेगी और उसके अंदर सबसे अंदर यहाँ बीच में हमें पिथ देखने को मिलेगा। अब जाइलम और फ्लोएम के बीच में बिकॉज ये डायकॉट की स्टेम है, यहाँ पे एक कैम्बियम रिंग भी प्रेजेंट होगी, पैरेन्काइमा सेल्स की लेयर भी प्रेजेंट होगी, उसको हम लोग कैम्बियम कहेंगे। तो ये किस तरीके का अरेंजमेंट देखने को मिलता है हमें? कॉन्जॉइंट देखने को मिलता है बिकॉज ये एक बंडल की फॉर्म में प्रेजेंट होता है सेम रेडियाई के अलोंग। और दूसरा इसके अंदर एक जो कैम्बियम रिंग प्रेजेंट होती है, लेयर प्रेजेंट होती है कैम्बियम भी, उसकी वजह से ये ओपन होता है। तो डायकॉट स्टेम के अंदर कॉन्जॉइंट ओपन देखने को मिलता है। ऑन दी कॉन्वर्स साइड हमें क्या देखने को मिलता है? मोनोकॉट के अंदर कॉन्जॉइंट क्लोज देखने को मिलता है। अब ये अरेंजमेंट हम लोग अगर गौर से इसको देखें तो सबसे बाहर हमने क्या देखा, इसमें एपिडर्मिस देखा। एपिडर्मिस के बाद हमने क्या देखी, कॉर्टेक्स की लेयर देखी। कॉर्टेक्स की तीन लेयर्स हैं, क्या-क्या लेयर हैं? कॉर्टेक्स की हाइपोडर्मिस है हमारा, उसके बाद कॉर्टिकल लेयर्स है और सबसे अंदर हमारी एंडोडर्मिस है। ये एंडोडर्मिस के अंदर फिर हमने फ्लोम देखी, ये फ्लोम दिख रही है हम लोग को, ये पेरिसाइकल दिख रही है। पेरिसाइकल के बाद हम, सॉरी, एंडोडर्मिस के बाद पेरिसाइकल आएगा। पेरिसाइकल के बाद हम लोग जो है फ्लोएम देखेंगे। फ-, ये हमारे वैस्कुलर बंडल्स के अंदर फ्लोएम के बाद हमें एक लेयर ऑफ वो दिखेगी, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू की लेयर, जिसको क्या कैम्बियम कहेंगे हम लोग। और उसके बाद सबसे अंदर हमारा जाइलम होगा, उसके बाद हमारा पिथ आ जाएगा। ये पूरा अरेंजमेंट है हमारी डायकॉट स्टेम का। ये चीज़ हम लोग यहाँ भी देख सकते हैं। सबसे बाहर एपिडर्मिस है जिसमें एपिडर्मल हेयर देखने को मिल रहा है हमें। और इसमें देखो अगर आप गौर से तो ये जो epidermal hair in case of stem दिखा रखा है आपको, ये मल्टी सेलुलर दिखा रखा है, क्योंकि इसका नाम क्या है, ट्राइकोम है इसका नाम, अगर आपको याद हो। स्टेम हेयर को हम लोग ट्राइकोम्स कहते थे। तो यहाँ पे सेप्टा दिखा रखा है, इसका ये रिजेम्बलेंस है कि ये मल्टी सेलुलर है। और ब्रांच और अनब्रांच कुछ भी हो सकता है, सेक्रेटरी भी हो सकता है, हार्ड और स्टिफ भी हो सकता है, सॉफ्ट और स्टिफ दोनों में से कुछ भी हो सकता है। एपिडर्मिस की बात हुई, फिर ये कॉलन काइमा दिखा रखा है, इसका ये मतलब है कि ये हाइपोडर्मिस की लेयर है। उसके बाद पैरेन्काइमा पूरा हमारा, पैरेन्काइमा क्या हुआ, ये कॉर्टिकल लेयर्स हुई। उसके बाद एंडोडर्मिस ये पूरा हमारा, उसके बाद पेरिसाइकल आई हमारी। पेरिसाइकल के बाद हमें क्या देखने को मिला, फ्लोएम देखने को मिला। फ्लोएम के बाद कैम्बियम की लेयर देखने को मिली जो कि सेकेंडरी ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होगी। उसके अंदर हमें जाइलम देखने को मिली। जाइलम में भी अंदर की तरफ प्रोटोजाइलम प्रेजेंट है और बाहर की तरफ मेटाजाइलम प्रेजेंट है। तो ये कैसा अरेंजमेंट है, एंडार्च, एंडार्क अरेंजमेंट हो गया ये हमारा। और सबसे अंदर हमारा पिथ है। This is all about dicot stem. इसको हम लोग रीड करें NCERT से तो NCERT क्या कहती है, कि टीएस के अंदर देखो टिपिकल यंग Dicot स्टेम के अंदर एपिडर्मिस जो है आउटर मोस्ट प्रोटेक्टिव स्टेम है, लेयर है स्टेम की, और जो एपिडर्मिस है इसके बाहर हमें क्या देखने को मिलेगा, थिन लेयर ऑफ क्यूटिकल देखने को मिलेगा। और स्टेम क्या-क्या कंसिस्ट कर सकती है, ट्राइकोम्स इसके अंदर हो सकते हैं और कुछ ना कुछ स्टोमेटा हमें इसमें देखने को मिलेंगे। फिर बात आई क्या कि जो सेल्स हैं हमारे इसके, किसके, कॉर्टेक्स के, किस किस के बीच में प्रेजेंट है, एपिडर्मिस और पेरिसाइकल के बीच में अरेंज्ड हैं। कॉर्टेक्स की जो लेयर है ये एपिडर्मिस और पेरिसाइकल के बीच में अरेंज्ड है, ये सेवरल लेयर्स में अरेंज होगी। ये चीज़ कही, यही बात कही NCERT ने कि cells arrange in multiple layers between epidermis and pericycle constitute करता है कॉर्टेक्स। कॉर्टेक्स को हम लोग तीन सब जोन में बांट लेते हैं, पहला हाइपोडर्मिस, उसके बीच में कॉर्टिकल लेयर्स और सबसे अंदर वाला एंडोडर्मिस। बात करें हाइपोडर्मिस की, इसका नेचर कैसा है, कॉलनकाइमा का बना हुआ है, कॉलनकाइमेटस है, और कॉलनकाइमेटस है तो ये क्या काम करेगा, ये प्रोवाइड करेगा mechanical strength to the young stem. उसके बाद बात आती है कॉर्टिकल लेयर्स की, तो कॉर्टिकल लेयर्स क्या हैं कि हाइपोडर्मिस से लेके एंडोडर्मिस के बीच में फैली हुई हैं। ये किस नेचर की होंगी, पैरेन्काइमेटस नेचर की होंगी। एक्सेप्शन थी कॉलनकाइमा तो हमने वो याद कर लिया अलग से। कॉर्टिकल लेयर्स तो बाकी कॉर्टेक्स के अंदर सब पैरेन्काइमा ही बना हुआ होता है, और पैरेन्काइमेटस है तो इसके अंदर कॉन्स्पिकुअस यानी विजिबल हमारे इंटरसेलुलर स्पेसेस भी देखने को मिलेंगे। फिर सबसे इनर मोस्ट लेयर जो कॉर्टेक्स की है उसका नाम है एंडोडर्मिस। एंडोडर्मिस के जो सेल्स हैं वो रिच होते हैं स्टार्च ग्रेन्स के अंदर, और इसी वजह से इस लेयर को हम लोग स्टार्च शीथ भी कहते हैं। तो एंडोडर्मिस का दूसरा नाम स्टार्च शीथ होगा, किस केस में, Dicot स्टेम के केस में। इसके अंदर हमें पेरिसाइकल देखने को मिलेगी। पेरिसाइकल की बात करें, ये स्पेशल बात यह है कि पेरी, पेरिसाइकल जो हमारी Dicot स्टेम के अंदर है ये स्क्लियरनकाइमेटस होती है। Pericycle is present on the inner side of the endodermis और फ्लोएम के ऊपर देखने को मिलेगी in the form of semilunar patches of sclerenchyma. ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि पेरिसाइकल किस फॉर्म में प्रेजेंट है, यहाँ पे सेमी ल्यूनार पैचेस की फॉर्म में प्रेजेंट है, और नेचर कैसा है, स्क्लियरनकाइमेटस नेचर है इसका। फिर बात आई क्या कि जो हमारा वैस्कुलर बंडल है इसके बीच में कुछ लेयर्स प्रेजेंट है रेडियली प्लेस्ड पैरेन्काइमेटस सेल्स की, और ये कंस्टिट्यूट करती हैं हमारी मेडुलरी रेज। डायग्राम में मैं आपको समझाऊं तो ये कुछ इस तरीके का होगा कि यहाँ पे हमारे ऐसे रेडियली प्रे, प्रेजेंट होगी पैरेन्काइमेटस सेल्स, पैरेन्काइमेटस सेल्स की लेयर जिसको हम लोग मेडुलरी रेज कहेंगे। ये चीज़ कही इसने मेडुलरी रेज के बारे में। फिर बात आई क्या, a large number of vascular bundles are arranged in a ring. ये चीज़ भी इसी डायग्राम से एविडेंट है कि ये एक हमारा वैस्कुलर बंडल है, ये पूरे के पूरे वैस्कुलर बंडल हमारे रिंग फॉर्म में प्रेजेंट है। ये जो रिंग फॉर्मेट में प्रेजेंट है हमारे वैस्कुलर बंडल, ये Dicot स्टेम की कैरेक्टरिस्टिक है।
ये चीज़ हमें सिर्फ और सिर्फ डायकॉट स्टेम के अंदर देखने को मिलेगी। यही चीज़ NCERT ने आगे बोली। वैस्कुलर बंडल कैसे हैं, लार्ज नंबर में है, अरेंज्ड है किस कैसे फॉर्म में, रिंग की अरेंजमेंट में। The ring arrangement of vascular bundles is a characteristic of dicot stem. अब ये बात आई कि जो हमने वैस्कुलर बंडल देखे उसके फीचर्स कैसे कैसे हैं, तो भाई बहुत सिंपल, कॉन्जॉइंट है, ओपन है और एंडार्च प्रोटोजाइलम देखने को हमें यहाँ मिलती है। फिर बात आई क्या कि a large number of rounded parenchymatous cells with large intercellular space, ये सेंट्रल पोर्शन को ऑक्यूपाई करेंगे और इसको हम लोग पिथ बोलेंगे। अब इसके अंदर कोई मुश्किल चीज़ नहीं है क्योंकि हमने जो है ग्राउंड टिश्यू के अंदर पढ़ लिया था कि जो पैरेन्काइमा होता है ये हमें, यही हमें कॉर्टेक्स में, यही हमें मेडुलरी रेज में, यही हमें पेरिसाइकल में और पिथ में देखने को मिलता है। ये चीज़ हम लोग पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। जो एक्सेप्शन थी वो क्या थी वो हमने यहाँ डिस्कस कर ली और यहाँ अपने नोट्स में साइड में लिख भी दी कि, अ, सबसे बाहर क्यूटिकल, उसके बाद एपिडर्मिस, फिर कॉर्टेक्स, फिर पेरिसाइकल, उसके अंदर फ्लोम, उसके अंदर जाइलम और उसके अंदर पिथ। ये अरेंजमेंट है हमारी डायकॉट स्टेम का। कॉर्टेक्स की तीन लेयर्स हैं, हाइपोडर्मिस, कॉर्टिकल लेयर्स और एंडोडर्मिस। सब पैरेन्काइमेटस है, लेकिन hypodermis in case of dicot stem is collenchymatous. और पेरिसाइकल कैसी है डायकॉट स्टेम के केस में, स्क्लेरेन्काइमेटस के केस, स्क्लेरेन्काइमेटस इन नेचर है और सेमी ल्यूनार पैचेस की फॉर्म में प्रेजेंट है ये। सेमी ल्यूनार पैचेस भी हम लोग यहाँ देख सकते हैं कि ये सेमी ल्यूनार पैचेस की फॉर्म में हमारी पेरिसाइकल प्रेजेंट है, ये आधे चाँद की तरह। फिर फ्लोएम और जाइलम के बीच में हमारा कैम्बियम प्रेजेंट होगा, इसीलिए ये कॉन्जॉइंट दिखता है और ओपन होता है। ये चीज़ हम लोग यहाँ देख भी सकते हैं कि हमारी ये फ्लोएम है, इसके बीच में कैम्बियम है और फिर ये जाइलम है। तो ये पूरा हमारा कॉन्जॉइंट, ये पूरा हमारा कॉन्जॉइंट है बिकॉज सेम रेडियाई के अलोंग ये प्रेजेंट है और इसके बीच में हमारी कैम्बियम रिंग प्रेजेंट है, तो ये ओपन हो गया, कॉन्जॉइंट ओपन हमें देखने को मिला। This was all about our dicot stem. फिर हम लोग Monocot Stem की तरफ मूव करें तो हम लोगों ने ये चीज़ बहुत पहले से पढ़ी हुई है क्या कि जो स्क्लियरनकाइमा होगा ये हाइपोडर्मिस में देखने को मिलेगा Monocot Stem के केस में। और hypodermis in case of dicot stem कैसा था, कॉलनकाइमेटस था। डायकॉट के केस में था ये कॉलनकाइमेटस और मोनोकॉट के केस में ये है स्क्लियरनकाइमेटस। फिर बात आई क्या कि large number of scattered vascular bundles each surrounded by sclerenchymatous bundle sheath जो होंगे ये देखने को मिलेंगे, और large conspicuous parenchymatous ground tissue भी हमें देखने को मिलेगा। अब ये डायग्राम से हम लोग ये सारी की सारी चीज़ समझेंगे कि हमें क्या देखने को मिल रहा है। ये स्कैटर्ड हैं, ये इतने सारे सारे ये गुल-, गुच्छे में फैले हुए हैं, ये हमारे सब क्या है, ये वैस्कुलर बंडल्स हैं, स्कैटर्ड वैस्कुलर बंडल्स हैं। इसके अंदर हमें एक चीज़ और देखने को मिल रही है, ये छेद छेद दिख रहे हैं, वाटर की कैविटीज़ हैं, ये वाटर कंडक्टिंग कैविटीज़ हमें यहीं देखने को मिल रही हैं। दूसरी चीज़ क्या है कि जो पेरीफेरी में प्रेजेंट ये वैस्कुलर बंडल्स हैं ये छोटे हैं और जो सेंटर में प्रेजेंट हैं ये बड़े हैं, ये चीज़ हमें देखने को मिली। अब NCERT वापस मूव ऑन करें हम लोग, क्या कह रहा है कि Monocot Stem के अंदर स्क्लियरनकाइमेटस हाइपोडर्मिस मिलेगा, बात नंबर एक। दूसरी बात क्या, स्कैटर्ड वैस्कुलर बंडल्स हमने देख लिया डायग्राम में, और सब के सब सराउंडेड हैं कैसे, स्क्लियरनकाइमेटस बंडल शीथ के थ्रू, यानी हर बंडल के बाहर एक स्क्लियरनकाइमेटस शीथ प्रेजेंट है। ये चीज़ हमें याद रखनी है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। और वैसे इसके अंदर अगर आप देखो, अगर आप देखो Monocot Stem के अंदर ये भी स्क्लेरनकाइमा है, ये भी स्क्लेरनकाइमा है, तो गुणगान ही मोनोकॉट हमारा किसका कर रहा है, स्क्लेरनकाइमा का कर रहा है। फिर पैरेन्काइमेटस ग्राउंड टिश्यू कॉन्स्पिकुअस होता है। पैरेन्काइमेटस ग्राउंड टिश्यू तो जब हम लोग ग्राउंड टिश्यू की बात करी थी तो हमने ये बात करी थी कि ग्राउंड टिश्यू हर जगह फैला हुआ है और पैरेन्काइमा से ही मिलके वो बनता है, तो इसमें कोई नई बात नहीं है, बट बात यह है कि इंपॉर्टेंट है तो याद रखनी है कि जो ग्राउंड टिश्यू है वो पैरेन्काइमेटस है और कॉन्स्पिकुअस होता है, ईजिली विजिबल होता है कॉन्स्पिकुअस का ये माने। फिर बात आई वैस्कुलर बंडल्स कैसे होंगे, तो स्टेम है तो कॉन्जॉइंट देखने को मिलेगा और मोनोकॉट की स्टेम है तो इसके अंदर केम्बियम नहीं रहेगा जाइलम और फ्लोएम के बीच में, इसीलिए ये कॉन्जॉइंट क्लोज्ड है। तो ये चीज़ भी यहीं पे वापस रिपीट हुई कि ये कॉन्जॉइंट क्लोज्ड बंडल्स हैं। फिर एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमने डायग्राम से समझी थी क्या कि पेरिफेरल वैस्कुलर बंडल्स जो हैं वो जनरली स्मॉलर होंगे than the centrally located ones. ये चीज़ भी हमने यहीं देखी कि ये जो पेरीफेरी में पड़े हुए हमारे वैस्कुलर बंडल्स हैं ये छोटे हैं और जो सेंटर वाले हैं ये बड़े-बड़े से हैं। फिर लास्ट पॉइंट क्या कि फ्लोएम पैरेन्काइमा एबसेंट होता है। जब हम लोगों ने पैरेन्काइमा के बारे में डिस्कशन किया था और फ्लोएम पैरेन्काइमा के बारे में डिस्कशन किया था, हमने तभी ये बात कर ली थी क्या कि फ्लोएम पैरेन्काइमा Monocots के अंदर एब्सेंट होता है, Monocots के अंदर ऐसी कोई चीज़ देखने को नहीं मिलती है। फिर एक लास्ट चीज़ जो इसमें बचती है क्या कि वाटर कंटेनिंग कैविटीज़ भी जो होंगी वो प्रेजेंट होंगी कहाँ पे, वैस्कुलर बंडल के ही अंदर हमें देखने को मिलती है। इस डायग्राम में हम लोग देख भी सकते हैं कि वैस्कुलर बंडल्स के अंदर हमें ये वाटर कंटेनिंग कैविटीज़ देखने को मिल रही हैं ये सब। तो ये सब हो गया हमारा डिस्कशन किसका, हमारे Monocot Stem का। एपिडर्मिस हमें यहाँ देखने को मिलेगा, उसके नीचे हाइपोडर्मिस होगा जिसका नेचर कैसा है, स्क्लियरनकाइमेटस है। उसके बाद स्कैटर्ड वैस्कुलर बंडल्स देखने को मिल रहे हैं, ग्राउंड टिश्यू बहुत कॉन्स्पिकुअस हमें देखने को मिल रहा है और पैरेन्काइमेटस होगा। फ्लोएम और जाइलम कैसी अरेंजमेंट है, कॉन्जॉइंट है लेकिन क्लोज्ड है, ओपन नहीं है। ओपन कब होता, जब केम्बियम प्रेजेंट होता। This was all about monocot and dicot stem. Next lecture में हम लोग इस चैप्टर को कंक्लूड करेंगे और हमारे लीफ की एनाटमी को डिस्कस करेंगे।